नमस्कार दोस्तों, thedynamiceducation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज का हमारा टॉपिक है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। light chapter हम साइंस में पढ़ रहे हैं। सो, आज हम पढ़ेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। इससे पहले हमने क्या क्या इमेज फॉर्मेशन पढ़ लिया था, मिरर फार्मूला पढ़ लिया हमने और उस पर क्वेश्चन भी कर लिया। बाकी और क्वेश्चन हम एक लास्ट में क्वेश्चन सेशन करेंगे जिसमें लेंस का भी क्वेश्चन होगा और मिरर का भी क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो आज हम पढ़ते हैं एक मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्लेक्शन तो देखो, रिफ्लेक्शन हम इजीली समझ सकते हैं कि ये हमें दिख रहा है ड्यू टू रिफ्लेक्शन, ठीक है। यहाँ से रे रिफ्लेक्ट होके हमारे आंखों पे आ रही है, बट refraction जो है वो थोड़ा सा रिफ्लेक्शन से अलग है। तो आइए इसको समझते हैं कि रिफ्लेक्शन क्या होता है। मैं मार्कर चेंज कर लेता हूँ। यस, सो refraction क्या होता है? Refraction, refraction का मतलब होता है यदि लाइट, पहली बात तो refraction होगा किसमें, क्या ओपेक ऑब्जेक्ट में रिफ्लेक्शन होगा क्या, और refraction होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। उसमें क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ रिफ्लेक्शन होता है। Refraction का मतलब लाइट का क्या होना, कोई ऐसा ऑब्जेक्ट जो ट्रांसपेरेंट हो जिससे लाइट क्या हो, आर पार हो सके, उसे हम बोलते हैं refraction. Refraction. अब ये तो डेफिनेशन हो गया सिंपल। अब इसके हम थोड़ी सी जो मेन इंपॉर्टेंट बात है इसकी समझते हैं कि इसमें वेलोसिटी क्या होता है, वेवलेंथ क्या होता है, किस किस पे ये डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसमें हम बात करें कि ये और refraction होता कहाँ है, तो इसके लिए हमें दो medium की ज़रूरत पड़ती है। Refraction हमेशा सिंगल medium में नहीं होगा। और क्यों नहीं होगा सिंगल medium में, कि देखो जैसे ये एयर है, मान लो ये कोई रीजन है जिसमें एयर भर एयर है। अब इसको तुम दो पार्ट कर भी दोगे, यहाँ यदि हम दो पार्ट कर भी दिए इसको, तो क्या फ़र्क पड़ता है? ये तो लाइट, लाइट क्या होगा, लाइट की जो डायरेक्ट वो स्पीड होगी एयर में जो जितना ये रहेगा, उधर इधर भी एयर है तो इतना ही रहेगा, इसमें तो बेंड होने का कोई चांस है नहीं। बेंड कब होता है, बेंड कब होता है आप बताइए। आप, आप रास्ते में चल जा रहे हो, दौड़े जा रहे हो, ठीक है, और आप बेंड कब होगे? जब आपको कोई ऑब्स्ट्रक्शन आएगा। तो इसी तरह से जिस तरह से हम लोग, जैसे मैं अभी हाथ को ऐसे ईजिली घुमा पा रहा हूँ, अपने एयर में घुमा रहे हैं, ठीक है, ये हम एयर में अप, या मैं ऐसे कोई रास्ते से ऐसे चलते जा रहे हैं, मैं चल रहा हूँ रास्ते में, और अभी हम किस medium में चल रहे हैं, तो हम बोलेंगे हम अपने एटमॉस्फेयर मतलब एयर में चल रहे हैं। अभी जो हमें कोई, हमें थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्ट कर भी रहा है तो वो कौन है, एयर है। कौन है, एयर है। लेकिन यही सेम फोर्स मैं अपना रखूं, यही एनर्जी रखूं, जितना मैं ऐसे चल रहा हूं इतना ही एनर्जी मैं रखूं, और यहाँ बीच में यदि पानी भर दिया जाए, यदि पानी भर दिया जाए, अब उसमें मुझे चलने के लिए बोला जाए, तो क्या मैं जितना एनर्जी से पहले एयर में चल रहा था उतना ही एनर्जी से मैं चल पाऊँगा? तो जवाब होगा नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि हमने medium चेंज कर दिया, हमने medium चेंज कर दिया। पहला जो, पहले जो था वो एयर था, एयर का जो वो डेंसिटी होता है कम होता है, डेंसिटी का मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है, तो मतलब इसके जो मास होते हैं पर यूनिट वॉल्यूम काफ़ी दूर दूर होते हैं, इस वजह से इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो फैले होते हैं, इनके जगह बीच में स्पेस होता है, तो हमें इतना ऑब्स्ट्रैक्ट नहीं करते हैं जितना कि वाटर मॉलिक्यूल्स हमें परेशान करता है। तो यही सेम चीज़ हमारे लाइट के साथ भी होता है कि लाइट में भी हम पढ़ते हैं क्या है, लाइट में भी एनर्जी है। जिस तरह से हम एनर्जी लेकर चलते हैं, हमारे अंदर एनर्जी है, इसी तरह से लाइट में भी एनर्जी है। और लाइट में जो एनर्जी है उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है, तो वो वेव के फॉर्म में जाता है। अब बताइए, एक तो एयर है, एक तो पार्टिकल ऐसा है, एक पार्टिकल ऐसा है, ये एयर की पार्टिकल है जो काफ़ी दूर दूर है, दूर दूर पे है, ऐसे पार्टिकल है, ऐसे ऐसे दूर दूर पे है, ठीक है। इसमें यदि लाइट को जाना होगा तो इसमें जो वेव होगा, जब ये वेव के फॉर्म में इधर आएगा तो इससे ईजिली निकल जाएगा, इसको ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, तो ये सीधा निकल जाएगा, क्योंकि एयर के पार्टिकल्स बहुत दूर दूर होते हैं। यही इसी जगह पे मैं यदि ग्लास रख दूं, अब ग्लास में जानते हो कि क्या होता है, ग्लास में मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो सिस्टमेटिक अरेंज होते हैं, बहुत ही पास पास में सिस्टमेटिक अरेंज होते हैं। तो वो क्या करेंगे, इस वेव को, इस वेव का जो वेलोसिटी है, इसकी जो वेवलेंथ है ना, अभी वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है, एयर में जो होता है वेवलेंथ क्या होता है बहुत ज़्यादा होता है, और एम्पलीट्यूड भी ज़्यादा होता है, तो इस वजह से ये ईजिली ट्रेवल कर लेता है। बट यहाँ पे जैसे ही आएगा बोलेगा अरे भैया कहाँ जा रहे हो, पहले मेरे से लड़ो फिर जाना, तो ये लड़ना स्टार्ट कर देता है इसके साथ, ठीक है। अब ये मॉलिक्यूल्स के साथ लड़ेगा तो इसकी क्या हो जाती है, ये लाइट की बेचारा थोड़ी सी वेलोसिटी कम हो जाती है, वेलोसिटी क्या हो जाता है, कम हो जाता है जब ग्लास या वाटर में ट्रेवल करना होता है तो। तो इसी वेलोसिटी के कम होने के कारण ही कौन सा फिनोमेनन होता है, तो हम बोलेंगे Refraction होता है। क्या होता है, Refraction. ओके, तो आई थिंक अब आपको क्लियर हुआ होगा कि Refraction जो फिनोमेनन है वो क्यों होता है, क्योंकि आ, हमारे जो लाइट की वेलोसिटी है, लाइट की वेलोसिटी को ऑब्स्ट्रैक्ट कर देता है। अब आप जानते हो कि लाइट की वेलोसिटी सबसे मैक्सिमम किस में होता है, तो वैक्यूम में होता है।
ठीक है, वैक्यूम में कितना होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है। और मोर और लेस इससे मतलब इसी से मिलता जुलता मतलब एयर में भी इतना ही लगभग होता है, अप्रॉक्स एयर में भी इतना ही आप मान सकते हो, नो प्रॉब्लम अप्रॉक्स। बट ये जो है एग्जैक्ट निकाला गया है वैक्यूम में, बट एयर में भी इतना ही लगभग होता है। तो मतलब हमारे लाइट की जो मैक्सिमम वेलोसिटी होती है वो किस में होता है, मैक्सिमम वेलोसिटी होता है एयर में। मैक्सिमम किसमें होता है, एयर में। वैक्यूम में तो अपन रह ही नहीं सकते हैं, अपने लोग तो अपन वहाँ पे देख नहीं सकते हैं, बस ये एक्सपेरिमेंट के लिए होता है। बट जो जनरली हमारा रियल लाइफ में यूज होता है वो हम एयर में देखते हैं लाइट को ट्रेवल करते हुए, ठीक है। तो एयर में मैक्सिमम वेलोसिटी होता है और इसके अलावा जितना भी ऑब्जेक्ट होगा वो लाइट को क्या करेगा, इससे कम वेलोसिटी कर देगा। तो यदि एयर से कभी किसी कोई भी ट्रांसपेरेंट medium है, ठीक है, उससे यदि लाइट पार करेगी तो वो क्या हो जाएगा, उसका वेलोसिटी कम हो जाएगा, और कम होने के कारण ही क्या होगा, refraction होगा। क्या होगा, refraction होगा। समझ में आया? तो refraction अब आपको क्लियर हो गया होगा कि क्यों होता है refraction, क्योंकि वेलोसिटी को क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया। आप ही सोचो कि आप कोई रास्ते में दौड़े जा रहे हो, दौड़े जा रहे हो, किसी दोस्त से मिलने के लिए बुला रहा है आपको, और बीच में कोई आपको टांग अड़ा दिया या आपको बीच में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन डाल दिया, ठीक है, कोई ऐसे आपसे कुछ फेंक दिया आपके ऊपर, तो आप क्या करोगे, या तो गिर जाओगे, डेविएट हो जाओगे। तो यही सेम चीज़ बेचारा लाइट के साथ हो रहा है, बीच में रास्ते में आप उसके करोगे तो फिर होगा उसके साथ refraction हो जाएगा। चलो, तो अब हम बात करते हैं medium. ये हम medium और इधर ये medium वन ले लिया मैंने और ये medium टू ले लिया, ठीक है। इधर मान लो मैंने वाटर ले लिया, इधर मैंने वाटर ले लिया, इधर हमारा वाटर मॉलिक्यूल्स है। अब क्या होगा, लाइट इधर से आएगी, लाइट इधर से आएगी और इससे ऑब्स्ट्रक्ट इसके आर, आर पार करेगी, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब जब एक बात ध्यान रखना कि जो लाइट जो है रिफ्रैक्ट कब होती है, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लाइट रिफ्रैक्ट कब होती है, जब मैं, यदि आप ये मान लो ये ग्लास है, ये ग्लास है, ठीक है, और आप इस पे लाइट बिल्कुल परपेंडिकुलर, इस सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर डालोगे तो क्या refraction होगा या नहीं होगा, बताओ आप। बिल्कुल इसके यदि परपेंडिकुलर मैं डालूं लाइट तो refraction होगा या नहीं होगा, नहीं होगा, refraction नहीं होगा, मतलब सॉरी Refraction होगा बट वो बेंड नहीं करेगा, बट वो बेंड नहीं करेगा, सॉरी Refraction तो होगा बट वो बेंड नहीं करेगा। Refraction का मतलब देखो, Refraction का मतलब आर पार कर जाना, तो लाइट तो सीधा डालोगे तो वो सीधा निकल जाएगा, तो मतलब आर पार तो कर गया, रिफ्रैक्ट तो हो गया, बट इसकी जो वो बेंड है वो बेंड नहीं होता है। फिर कुछ लोग बोलेंगे सर इसका मतलब फिर वेलोसिटी कम नहीं होता होगा तभी तो बेंड नहीं होगा। मैं बोलूँगा नहीं, वेलोसिटी कम होता है। जैसे ही ये ऑब्स्ट्रकल, ये लाइट परपेंडिकुलर आएगी तो ये जो बाहर इधर निकलेगी वो थोड़ा कम वेलोसिटी से निकलेगी, ठीक है, मतलब इसमें जो वेलोसिटी तो कम होगा, लेकिन लेकिन होता क्या है यहाँ पे, लेकिन होता ये है कि जब आप इसको परपेंडिकुलर डालते हो ना तो इसके पास ऑप्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है इसको मुड़ने के लिए। कि आप बोल रहे हो कि चलो सर इसको किधर मुड़ना चाहिए, यदि यदि कोई लाइट सीधा रे आती है, बिल्कुल सीधा रे आती है, तो इसको किधर किधर मुड़ना चाहिए था, इधर ये मान लो दस डिग्री मुड़ना चाहिए था, मैं बोल रहा हूँ दस डिग्री मुड़ना चाहिए था, लेकिन ये किधर मुड़े दस डिग्री, इधर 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 किधर मुड़े। यदि इधर मुड़ता है तो बोलेगा इधर वाला बोलेगा इधर क्यों नहीं आया, मेरे से क्या दुश्मनी है। इधर वाला इधर मुड़ेगा तो बोलेगा इधर वाला क्यों नहीं आया। तो इसी हिसाब से क्या होता है, इसी के चलते जब सीधी रे आती है ना तो वो डेविएट नहीं होता है, अपने जो रास्ता है उसे डेविएट नहीं होता है, वो सीधा ही निकल जाता है। तो फिर काउंटर क्वेश्चन यही आएगा कि सर फिर Refraction उसे कहेंगे या नहीं कहेंगे, तो बिल्कुल कहेंगे। डेविएशन से डिसाइड नहीं होता है कि Refraction होगा या नहीं होगा। Refraction is a different phenomenon. Refraction का मतलब कोई मटेरियल से यदि लाइट आर पार कर जाए that means refraction हो गया। समझ में आया? तो आ, हम बात कर रहे थे रे, आ, रे की। तो हम जितने भी Refraction में हम देखेंगे पढ़ेंगे उसमें हम सीधा वाला जो होगा ये हम नहीं पढ़ेंगे, जो सीधी रे आएगी वो सीधी निकल जाती है, उसकी हम बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे किसके, जब आप इसको ऑब्लिक एक एंगल पे डालोगे, कैसे, एक ऑब्लिक एंगल पे डालोगे। जैसे मैंने ये रे इधर से ऑब्लिकली डाला, ये ऑब्लिकल, ये इंसिडेंट हुआ, अब ये इंसिडेंट हुआ, अब ये कौन सा इंसिडेंट रे हो गया। अब हम जानते हैं कि इंसिडेंट एंगल बनाने के लिए हमें क्या लेना पड़ता है, एक रेफरेंस लेना पड़ता है। और रेफरेंस हम क्या लेते हैं, सरफेस के परपेंडिकुलर। सरफेस अभी हमारा ये है वाटर है, इधर एयर है, ये बीच में सरफेस, तो इसके परपेंडिकुलर लाइन ये आएगी, ये लाइन आएगी परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर के साथ जो इंसिडेंट एंगल बनाता है उसे हम बोलते हैं आई इंसिडेंट, जो इंसिडेंट रे के साथ जो परपेंडिकुलर एंगल बनाता है उसे हम बोलते हैं इंसिडेंट एंगल। तो अब इसमें क्या होगा, अब ये तो चाहेगा भाई साहब लाइट कैसे जाएगा, लाइट का तो जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में जाएगा, बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट घूमना, ऐसा ट्रेवल करना चाहेगा ये। मैं इधर का पार्टिकल मिटा देता हूँ ताकि आपको, ये इधर से निकलना चाहेगा बिल्कुल ऐसे सीधा, लेकिन होगा क्या, due to refraction, due to less velocity, due to denser medium, इसे हम बोलते हैं डेंसर, इसे क्या बोलते हैं डेंसर, डेंसर medium, ठीक है। और जो एयर है वो हम बोलते हैं उसे रेयरर medium, ये भी आपको ध्यान रखना है, रेयरर medium और डेंसर medium. डेंसर मतलब डेंसिटी उसकी हाई, घनत्व ज़्यादा, घनत्व ज़्यादा मतलब कम वॉल्यूम में ज़्यादा मास होना। तो ग्लास देते हो, ग्लास कैसा होता है, बिल्कुल भरा भरा सा होता है, भारी सा होता है, उसके मॉलिक्यूल्स अरेंज होते हैं। एयर बहुत बेचारा जो इधर मन जैसे भी घूम जाओ, कहीं हवा चली तो इधर चला गया, कहीं उधर चला गया, तो इसकी कोई लोकेशन फिक्स नहीं होता है, मॉलिक्यूल्स इसके स्ट्रॉन्ग नहीं होते, इनके बीच के इंटरमोलिकुलर बॉन्ड, तो इस वजह से ये रेयरर medium कहलाता है, मतलब डेंसिटी इसकी लो होती है और इसकी डेंसिटी हाई होता है। चलिए अब ये तो हो गया डेंस। तो जब रेयरर medium से डेंसर medium में जाता है तो क्या होता है, वेलोसिटी कम हो जाता है, वेलोसिटी कम हो जाता है। यदि ये v1 है इधर और इसमें वेलोसिटी मैंने v2 मान लिया, ठीक है, तो ये क्या होगा, वेलोसिटी कम हो जाएगा। वेलोसिटी कम होने के कारण क्या होता है कि ये इधर जाना चाहता था, लेकिन अब इतनी एनर्जी रही नहीं कि इसको सीधा, ये सीधा निकल पाए, तो ये अपना पाथ क्या करता है, डेविएट कर देता है। पाथ क्या करता है, डेविएट कर देता है। पाथ डेविएट कर देगा मतलब ये इस तरफ झुक जाएगा, मतलब नॉर्मल की तरफ झुक जाता है। ये नॉर्मल है हमारा, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल, तो नॉर्मल की तरफ ये झुक जाएगा, ये इस तरह से निकलेगा, ठीक है, ये इस तरह से निकलेगा। तो मतलब ये अपने जो पाथ था उससे डेविएट हो गया, तो इसको हम बोलेंगे रिफ्रैक्टिव एंगल, ठीक है। वहाँ पे हम रिफ्लेक्शन एंगल पढ़ते थे, यहाँ पे रिफ्रैक्ट, refraction एंगल, तो ये आर बोलेंगे इसको, ओके। तो बात यहाँ पे फिर यह हुआ कि क्या इधर भी तो जा सकता था, तो इधर भी जाएगा, कब जाएगा, कब जाएगा बताइए, जब इधर कब जाएगा, मतलब ये अपने एक्सिस से इधर से इधर की ओर मुड़ जाएगा कब, जब आप ये डेंसर medium से, डेंसर medium से रेयरर medium में आएगा, डेंसर medium से रेयरर medium में आएगा। ये जो केस है ये डेंसर medium का है, ठीक है। और ये अपने पाथ से डेविएट कर जाएगा कब, जब मतलब ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगा, ये कब जाएगा, जब ये इधर निकल जाएगा, और ये उस टाइम पे ये रिफ्रैक्टिव एंगल, refraction एंगल बन जाएगा कब, जब रेयर, डेंसर से रेयरर medium में आता है। तो मतलब यदि लाइट, यदि लाइट पानी के सतह से होकर फिर हवा में आ रहा है तो अपने नॉर्मल से क्या होता है, वो दूर भागता है, नॉर्मल से अवे जाता है, दूर जाता है। और यदि रेयरर medium से डेंसर medium में आता है तो वो नॉर्मल के करीब आता है, टुवर्ड्स आता है, ठीक है, ये टुवर्ड आता है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुआ, इसको आप एक बार क्विक रिवीजन कीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको आगे की कहानी बताता हूँ। ओके, सो, ये हो गया। चलिए अब हमने इतना देख लिया। अब हम देखते हैं कि यदि इसकी वेलोसिटी कम होती है तो फिर ये मेजरमेंट कैसे होगा, ये मेजरमेंट कैसे होगा। जैसे आ, अपन बात करते हैं कि आ, इसकी आ, कलर ऐसा है या इसकी वेलोसिटी कम गया, ठीक है, तो उसके कुछ पैरामीटर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी हम क्या बात कर रहे थे कि वेलोसिटी कम हो जाती है, तो कम होने के लिए उसे हम कैसे पता करेंगे, तो उसके लिए फिर हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को पता किया, उस रेशियो को डिफाइन किया कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है। तो चलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब हम पढ़ते हैं। एक चीज़ और यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि ये जो फिनोमेना यहाँ से आप देखते होंगे अपने रियल लाइफ में कि जब भी आप ग्लास में, ये ग्लास में वाटर पानी भरा हुआ है, ठीक है, ग्ला ये ग्लास है, इसमें आप कोई भी पेंसिल या पेन डालते हो तो ये इस इस टाइप से नहीं दिखता, ये थोड़ा सा क्या दिखता है, ऐसे बेंड दिखता है, ऐसे क्या दिखता है, बेंड दिखता है। और वो क्यों होता है, ये बेंड क्यों दिखता है, तो इसका रीज़न आप समझो। इसका भी रीज़न, वो उसका कारण भी Refraction है। कोई को, कोई आप पानी में आ, देखते हो कि आप उसमें गला वो डालो, कोई कॉइन्स डाल दिया या कुछ भी एक लकड़ी का टुकड़ा डाल दिया, वो आपको लगता है कि ऊपर थोड़ा सा है, जितना उसका नॉर्मल, जितना उसका नॉर्मल डेप्थ होता है उससे ऊपर उठा हुआ दिखता है। ये भी कारण है कि इसका, इस Refraction का। और ये इसको मैं आगे बताऊंगा जब Application बताऊंगा तो, बट ये ऐसा होता क्यों, ये यहाँ पे थोड़ा समझ लो। देखो ये लाइट, ये इंसिडेंट, ये इंसिडेंट रे जा रही थी इधर, इसको निकलना था इस डायरेक्शन से, निकलना था इस डायरेक्शन से, लेकिन ये क्या हुआ, ड्यू टू Refraction ये बेंड हो गया, या तो इधर होगा या इधर होगा, डिपेंड करेगा कि कैसे भेज रहे हो, रेयरर से डेंसर भेज रहे हो या डेंसर से रेयर भेज रहे हो। तो आ, इसके बाद क्या होगा कि जब आ, ये ये रे इधर से रिफ्लेक्ट हो गया, अब आप अपनी आँख को यहाँ लगाओगे, अपनी आँख को, क्योंकि ये रिफ्लेक्ट होकर आ रहा है तो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आँख तक, हमारी आँख को तो यही रे आएगा, ये तो नहीं दिखेगा। तो ये रे सोचेगा क्या कि ये ये अपना, अब पिछले बार हमने बताया था कि दिमाग क्या करता है, बैक ट्रैक करता है, ये इधर से इधर लाएगा, इधर इधर की ओर आप पीछे की ओर बैक ट्रैक करेगा और इसको पता लगेगा कि इधर से कोई आ रही है वस्तु, ओ सॉरी इधर से रे आ रही है, तो उसको समझ में आएगा कि ऑब्जेक्ट यहाँ पे है। जब इस रे को देखोगे यहाँ पे, जब ये medium चेंज होगा तो ये यहाँ यदि आँख रखोगे तो इसको लगेगा कि ये इस तरफ से आ रही है। तो मतलब दोनों केस में या तो आप डेंसर से रेयर भेजो या रेयरर से डेंसर भेजो लाइट, दोनों केस में आपको जो ऑब्जेक्ट है, जो एक्चुअल जहाँ से उसका Refraction हो, जहाँ ये मान लो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होके रिफ्लेक्ट होके जा रही है, ठीक है, तो इस पोजीशन पे तो आपको नहीं दिखने वाला है दोनों केस में, चाहे आप रेयरर से डेंसर भेजो या डेंसर से रेयर भेजो, दोनों केस में आपको एक्चुअल पोजीशन नहीं दिखेगा। इसी यही कारण है कि क्या दिखता है आपको, कोई भी ग्लास में जब आप कॉइन्स या कोई भी पेंसिल वगैरह डालते हो तो वो आपको थोड़ा सा बेंड दिखता है, उसका जो एक्चुअल पोजीशन होता है। समझ में आया? तो ये और भी इसके एग्जाम्पल है, इसका मैं एग्जाम्पल आगे पढ़ा बताऊंगा, आ, वो जब Application बताएंगे तो। अब हम बात करते हैं कि देखो जब we to, we to यदि ग्रेटर है, वी टू यदि ग्रेटर है वी वन से, यदि वेलोसिटी ये ग्रेटर हो जाए वी वन से, that means, that means ये medium कौन सा हो जाएगा, medium हो जाएगा रेयरर medium, ठीक है। जब we to greater हो गया मतलब इधर वाला ग्रेटर हो गया, इसका मतलब कि ये कैसा है, रेयरर medium है, और ये डेंसर हो जाएगा। इसमें कम होने का मतलब, आ, इस यहाँ वेलोसिटी कम होने का मतलब ये डेंसर है और ये रेयरर हो जाएगा। यदि we one greater हो जाएगा we to से तो ये हो जाएगा क्या, डेंसर medium, ठीक है, क्योंकि we one, a, velocity ज़्यादा है, इसका मतलब ये एयर में हो। अब इसको हमने बताया कि वेलोसिटी इसको कितनी वेलोसिटी इसकी कम हो गई, वो उसके लिए पता करने के लिए हमने इंडेक्स बनाया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इंडेक्स जो है वो हर एक मटेरियल का अलग-अलग होता है। वो कैसे होता है आप देखिए, तो मैं इसको मिटा रहा हूँ अब। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिफाइन कैसे होता है? सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो डिफाइन होता है वो ऐसे होता है कि वेलोसिटी, जैसे ये अभी medium हमने बना रखा था ना वन और टू इधर, ठीक है, इधर we one velocity था, इधर we, we to velocity था, तो यहाँ बोलेंगे velocity, velocity in medium, medium first, medium first, that means velocity कितना वी वन, और velocity, velocity in medium, medium second, this is called V two, this is called V two. तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब क्या हुआ कि वेलोसिटी इन medium फर्स्ट और वेलोसिटी इन medium सेकेंड का रेशियो जब हम लेते हैं तो वो क्या बताता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और यही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होगा वो क्या बताएगा कि आपकी वेलोसिटी कितना कम होगा, आपका वेलोसिटी कितना कम होगा। जैसे यदि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री है ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यदि थ्री है तो इसका मतलब लाइट की जो वेलोसिटी है वो कितना टाइम्स कम हो जाएगा, थ्री टाइम्स कम हो जाएगा। इधर से जो लाइट आ रही थी उसकी स्पीड जितनी रहेगी उससे कितना हो जाएगा, थ्री टाइम्स कम हो जाएगा, थ्री टाइम्स कम हो जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, जब वेलोसिटी इन medium फर्स्ट और medium सेकेंड, और यदि आपको थ्री आ रहा है तो इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो, आपका जो रे आ रही है वो कहीं ना कहीं कहाँ से आ रही है, रेयरर medium से आ रहा है। रेयरर medium से कैसे आ रहा है, क्योंकि कभी भी वैल्यू वन तभी आएगा, इसकी वैल्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू वन तभी आएगा जब ऊपर वाला क्वांटिटी क्या हो बड़ा हो, नीचे वाला क्वांटिटी क्या हो लेस हो, ये ग्रेटर हो, ठीक है, और ये लेस हो तभी तो आएगा ना। चार में दो से डिवाइड करोगे तभी तो ये दो आएगा, यदि आप दो में चार से डिवाइड करोगे तो, तो ये हाफ हो जाएगा। तो वन से ग्रेटर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब हमेशा ध्यान रखिएगा greater than one refractive index. Refractive index को फिर दर्शाते कैसे हैं, लिखते कैसे हैं, इसका नोटेशन क्या होता है, तो इसका नोटेशन आपके बुक में एन ऐसे करके दिया रहता है, एन ऐसा करके दिया रहता है, कहीं कहीं आपको म्यू भी लिखाते हैं, इसको म्यू बोलते हैं, इसको हम म्यू बोलते हैं। अब इसके लिखने के भी तरीके अलग अलग होते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। कैसे लिखा जाता है ये, ये लिखा जाता है। और हाँ, ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है ये किसका होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन जाना ज़रूरी है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये होता किसका है, ये medium फर्स्ट का होता है या medium सेकंड का होता है। तो हम बोलेंगे कि जो मतलब जो medium लाइट पे एक्शन कर रही है उसे हम बोलेंगे रिफ्रैक्टिव, उसका होगा ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ पे ये जो medium सेकंड था, medium सेकंड था वो क्या कर रहा था, लाइट के स्पीड को, आ, लाइट के स्पीड को आ, कम कर दे रहा था और उसकी डायरेक्शन को बेंड कर दे रहा था। तो उस जो सेकेंड medium ये जो वाटर वाला इधर था वो इसके लिए क्या हो जाएगा, उस ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताएगा, ये किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताएगा। समझ में आया? तो ये चीज़ आपको जाना ज़रूरी था कि, क्योंकि यहाँ पे जब भी लिखना होता है, जब भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखाता है ऐसे म्यू डायरेक्ट नहीं लिखते हैं, यहाँ पे हमें बताना पड़ता है कि जो जिसके जिसका ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो हमेशा पहले आता है, ठीक है। और फिर हम इसको और ये आता है वन, तो इसको लिखते हैं म्यू टू वन, मतलब refractive index of medium two with respect to medium one, ठीक है। इसे हम बोलते हैं refractive, refractive index of medium second with respect to medium first, with respect to medium first, ऐसे लिखा जाता है इसको, ठीक है। कहीं कहीं बुक में आपको ऐसे भी लिखा मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है, म्यू टू ऐसे लिखा जाता है, और कई कई बुक में आपको नोटेशन कई कई राइटर ऐसे लिख देते हैं टू वन। तो कुल मिला के आपको यहाँ पे क्या देख रहे हो, या तो ऐसे लिखो या ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, जिसका ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, ठीक है, जिसका भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, मतलब medium टू का है तो टू हमेशा इसके क्या होगा, पैरों पे आएगा, बॉटम में आएगा, ठीक है। और वन को फिर आप, आप यहाँ लिख दो, ऐसे लिख दो, इधर लिख दो, वो आपके डिपेंड है। तो इसको ये आप ध्यान रखिएगा कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका होता है, जो medium, जिस medium पे एक्शन हो रहा है, जिस medium पे एक्शन हो रहा है। तो एक चीज़ तो यहाँ से हमने क्या देखा था, यहाँ पढ़ रहे थे ये कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन से ग्रेटर होने का मतलब, म्यू का, म्यू ग्रेटर देन वन होने का मतलब medium जो है वो ग्रेटर देन वन होने का मतलब कि जो लाइट की वेलोसिटी है वो किधर से आ रही है, रेयरर medium से आ रही है। क्या आ रही है, रेयरर medium से आ रहा है, ठीक है, मतलब एयर होगा। क्या होगा, एयर होगा। एक चीज़ और आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जब भी आप, कभी भी आपको यदि बोला जाए कि सिर्फ और सिर्फ आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे दिया जाए और विद रिस्पेक्ट टू नहीं बोला जाए, तो आपको क्या समझना है, एजम्पशंस मान के चलना है कि वो किसके रिस्पेक्ट में दिया गया है, एयर के रिस्पेक्ट में दिया गया है। समझ में आया, किसके रिस्पेक्ट में दिया गया है, एयर के रिस्पेक्ट में। कैसे, जैसे ये इधर एयर है, ठीक है, और इधर वाटर है। अब वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो होता है वन पॉइंट थ्री थ्री, वो होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। और आपको सिर्फ ये गिवन हो क्वेश्चन में कि refractive index of the water is one point three three, तो मतलब किसके रिस्पेक्ट में, तो फिर आप समझोगे एयर के रिस्पेक्ट में। जब तक आपको रिस्पेक्ट में नहीं बोलता है, हाँ यदि बोल देता है कि refractive index of, uh, water with respect to glass निकालिए, फिर वो दूसरा चीज़ हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यदि कुछ नहीं देता है तो फिर आपको एयर एजम्पशंस करना है। एयर हमारा क्या होता है, हमेशा, अ, फर्स्ट medium होता है। जैसे ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव किसके रिस्पेक्ट में, ये एयर के रिस्पेक्ट में होता है। समझ में आया? तो I think अब आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में क्लियरिटी हुआ होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं, अब इसमें और तो कुछ है नहीं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में, इतना ही है। अब हम चलते हैं इसके लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पे, refraction पे, laws of refraction, laws of refraction.
और ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अभी हमने पढ़ाया है, ये आपको अभी हमने क्या लिखा था, वेलोसिटी इन medium फर्स्ट और divide by velocity in medium second. आप इसको ऐसे भी उल्टा भी लिख सकते हो, velocity in medium second upon velocity of medium first. लेकिन ये तभी लिखोगे जब आपको, जब क्या, क्या हो जाएगा, जब, जब जो ये medium सेकेंड था, ये फर्स्ट था, ये फर्स्ट था, जब आपका रे जो है वो सेकेंड से, सेकेंड से किधर आ रही है, फर्स्ट में आ रही है, तब वो चेंज हो जाएगा। समझ में आया? तो इस तरह से आप लिख लोगे। अब मुझे आप पे विश्वास है। ध्यान क्या क्या रखना है कि जो रे है वो किस medium से आ रही है, फर्स्ट से सेकंड में जा रही है या सेकंड से फर्स्ट में आ रही है, रेयर से डेंसर में जा रही है, डेंसर से रेयर में आ रही है। जिस और फिर म्यू यहाँ पे कौन आएगा, यहाँ पे वो आएगा जो एक्शन कर रहा है, जो एक्शन कर रहा है। जैसे आप एयर से, हवा से पानी में जा रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब वहाँ पे हम लिखेंगे पहले वाटर आएगा क्योंकि वाटर एक्शन करेगा, ठीक है, और एयर आएगा ऐसे। समझ में आया? तो इस तरह से आप लिख लोगे। अब आते हैं हम इसके लॉज ऑफ refraction पे। Laws of reflection, refraction, laws of refraction. अब देखो जो लॉज ऑफ refraction है, ये एक बात मैं वहाँ बताना भूल गया आपको कि जैसे ये ये सरफेस है, ये, ये medium फर्स्ट है, ये सेकंड है। यदि ये ऐसे जाता है और फिर ये इसका नॉर्मल होता है और ये ऐसे निकल जाना चाहिए था, लेकिन ये ऐसे बेंड हो जाता है, तो इसे हम एंगल ऑफ रिफ्रैक्टिव refraction बोलते हैं। तो और इस ये जो एंगल होता है इसे हम बोलते हैं angle of deviation. Angle of deviation कितना डेविएट किया, एंगल ऑफ डेविएशन, इसको भी ध्यान रखिएगा, कभी कभी आज दे देगा क्वेश्चन में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एंगल ऑफ डेविएशन इसको बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं लॉज ऑफ refraction पे। तो लॉज ऑफ refraction में जो पहला लॉ है, फर्स्ट जो है वो ये है, रिफ्रैक्स सॉरी रिफ्रैक्टिव रे और इंसिडेंट रे और नॉर्मल वो एक ही प्लेन में होगा। जिस तरह से हमने रिफ्लेक्स लॉज ऑफ refraction पढ़े थे, उसी तरह से पहला जो पॉइंट होगा इसमें वो यही सेम है कि रिफ्रैक्टिव रे और इंसिडेंट रे और नॉर्मल एक ही प्लेन में होता है। ओके, ये एक ही प्लेन में होगा, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे मैं ऐसे समझा देता हूँ, जैसे ये एक, ये मान लो ग्लास है, ये ठीक है, ये ग्लास है, ये हमने ग्लास लिया, इधर से रे आई और इसमें टकराया, इसमें टकराने के बाद ये इधर बेंड होगा, ये क्या होगा, इधर बेंड होगा। अब बेंड होने के बाद अब देखो ये जो इंसिडेंट आ रहा है वो भी इसी प्लेन में है, ये यही तो एक प्लेन हो रहा है ना, ये इसी प्लेन में तो आ रहा है ना, अरे इसी प्लेन में आ रहा है ना इसे, और ये और फिर निकल भी किसे रहा है, इधर रहा है, और नॉर्मल भी किसमें है, नॉर्मल भी इसी प्लेन में। तो मतलब एक प्लेन ऐसा है, इसी में सारा refraction और इंसिडेंट इंसिडेंट रे हो रहा है उसी में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना, पहला तो ये हो गया। अब वहाँ पे हम पढ़ते थे कि इंसिडेंट एंगल और refractive refractive angle, refraction angle, reflection angle बराबर होता था, लेकिन यहाँ पे हम क्या पढ़ेंगे, ये देखो मैंने कोई प्लेन लिया, इसमें मैंने बहुत सारे नॉर्मल लगा दिए, बहुत सारे बहुत सारा मैंने नॉर्मल खींच दिया। ये हमारा सरफेस है, ठीक है, ये medium फर्स्ट है और इधर सेकंड है medium. अब हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ से हमने इंसिडेंट इंसिडेंट एंगल, यहाँ से हमने इंसिडेंट एंगल, यहाँ से अभी एंगल हमने छोटा रखा है तो ये इधर रिफ्रैक्ट होके निकला आर, ठीक है। अब थोड़ा सा एंगल को और मैंने डेविएट किया, अब थोड़ा सा एंगल को और डेविएट किया, इधर बड़ा एंगल किया, तो ये भी डेविएट हो जाता है, ये भी ग्रेटर एंगल यहाँ पे बनाता है। और इसको करते हैं, ठीक है, तो ये और डेविएट होता है, और इधर और इसको एंगल बड़ा करते हैं आई, तो ये क्या होता है, और इधर डेविएट होता है। तो मतलब यहाँ से जब देखा गया कि जो एंगल आई के साथ क्या हो रहा है, एंगल आर भी चेंज हो रहा है, एंगल आई के साथ एंगल आर चेंज हो रहा है। तो जब यहाँ पे कैलकुलेट किया गया कि साइन के साथ एंगल आई अपॉन साइन के साथ एंगल आर लिया गया, यहाँ भी साइन के साथ एंगल आई और अपॉन साइन के साथ एंगल आर, इसके इस केस में भी साइन के साथ एंगल आई और साइन के साथ एंगल आर, और इस केस में भी साइन के साथ आई और साइन के साथ आर। जब ये एंगल लिया गया, सॉरी ये आर और ये आई, ओके, तो जब ये एंगल देखा गया साइन के साथ तो ये सारा रेशियो क्या आ रहा, बराबर आया, सारा रेशियो क्या आया, बराबर आया, रेशियो बराबर आया। एंगल यहाँ पे देखो चेंज हो रहा है, एंगल यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है, यहाँ ज़्यादा है, यहाँ ज़्यादा, लेकिन रेशियो बराबर आ रहा था। जैसे ये थ्री अपॉन ये फाइव अपॉन टू है, तो ये भी फाइव अपॉन टू, ये भी फाइव अपॉन टू और ये भी फाइव अपॉन टू, ऐसा, ठीक है। तो यही चीज़ नोट किया गया कि जब आप कोई सरफेस से यहाँ देखा गया कि एंगल डिफरेंट डिफरेंट एंगल दिया जा रहा है, तो साइन का जो इंसिडेंट एंगल का साइन के साथ और इंसिडेंट एंगल का साइन के साथ जो रेशियो है, ये सब में सारे केस में बराबर हो रहा है। एंगल कितना भी चेंज कर लो रेशियो बराबर हो रहा है। तो इसी को बोला गया क्या, sine I upon sine R equal to constant.
ठीक है। और इसी को बोला गया स्नेल लॉ, Snell's Law, इसी को बोला गया Snell's Law. तो और ये कांस्टेंट किसके बराबर होता है, ये कांस्टेंट होता है, अभी हमने बताया था कि ये जो, ये जो, अ, अ, एंगल जो डेविएशन का है कि एंगल कितना डेविएट करेगा, वो डिपेंड करता है कि आपका सरफेस कैसा है, वो डिपेंड करता है आपका सरफेस कैसा है। काफ़ी डेंस सरफेस है तो वो क्या करेगा, बहुत ज़्यादा उसको वेलोसिटी कम कर देगा, उसका वेलोसिटी क्या करेगा, लाइट की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा कम कर देगा, जिसके कारण ज़्यादा वो टुवर्ड नॉर्मल झुकेगा। समझ में आया? तो साइन आई और साइन आर कांस्टेंट होता है, और इसी को, इसी कांस्टेंट को ये जब इसको ज्योमेट्रिकली प्रूफ किया गया था, अब वो प्रूफ आपको ज़रूरी नहीं है, बस ये जानो कि sine I upon sine R जब आप ज्योमेट्रिकली एलेवेंथ में जाओगे, हायर क्लास में वहाँ पढ़ोगे, तो sine I upon sine, sine R जो किसके बराबर आया था, वो आया था V one upon V two के बराबर आया था। मतलब velocity, velocity in medium first और वेलोसिटी इन medium सेकेंड इसके रेशियो के बराबर आया था। और अभी हमने पढ़ा था इससे पहले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जब हम बता रहे थे आपको कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जो था वो क्या था, यही तो था, velocity, velocity in, uh, medium first V one और velocity upon medium second. Okay, तो इस तरह से आप इसको V one upon V two की जगह पे यहाँ पे म्यू पुट कर दो, तो यही आपको बुक में मिलेगा कि sine I upon sine R जो होता है वो किसके बराबर होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के। ऐसे भी आप इसको सोचोगे तो, अ, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो क्या बताता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यही बताता है कि जो आपकी सरफेस जो है वो कितना, अ, डेंस है, और जितना ज़्यादा डेंस होगा तो ये एंगल वो उतनी वेलोसिटी उसकी कम कर देगी ये लाइट की, और क-, जितना वेलोसिटी कम होगा वो अपने, अपने रास्ते से उतना ही डेविएट होगा, नॉर्मल की तरफ भागेगा। समझ में आया? तो इस तरह से, अ, ये किसके बराबर होता है, sine I upon sine R किसके बराबर होता है, म्यू। मतलब ये एंगल जो है ना कितना डेविएट होगा ये डिपेंड करता है म्यू पे। समझ में आया? सो आइए अब हम कुछ एप्लीकेशन देख लेते हैं रिफ्रैक्शंस का। इसके बारे में हमने जान लिया कॉन्सेप्ट क्या होता है, refraction कैसे होता है। तो इसको मैं डायग्राम से दिखाना चाहता हूँ आपको कि ये refraction आपको डेली लाइफ में आप कहाँ देखते हो। और बाकी इसका कुछ नेचुरल फेनोमेनन भी है, जैसे, अ, सन का, सन सुबह, अ, देर से उगती है लेकिन हमें पहले दिख जाता है। ये सब कारण नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, बट कुछ जनरल एग्जाम्पल है जिससे मैं आपको क्लियरिफाई करना चाहता हूँ कि refraction होता क्या है। ओके, तो ये फेनोमेनन आप सबने देखा होगा अपने लाइफ में कि एक, अ, पानी का कंटेनर होता है, उसमें आप पेंसिल को जब डुबाते हो तो ये हमेशा आपको जो इसका एक्चुअल पोजीशन होता है उस पर नहीं दिख कर ये थोड़ा सा टिल्ट दिखता है। और ये क्यों होता है ये आप समझो, इस फिगर से आप समझो।
सो जिस तरह से हम, हमने बताया था कि हमारे आँखों का जो ब्रेन है वो हमारा बैक ट्रैक करने की आदत होता है। तो जब देखो ये जो पेंसिल है, यहाँ से ये जो मैं पेंसिल दिखा रहा हूँ, इसके कॉर्नर से क्या होगा, दो रे टकराएगी और ये दोनों रे इधर की ओर और इधर की ओर निकलेगी, ठीक है। अब ये इधर निकलेगी और यहाँ पे इधर, इधर ये पानी है, इधर हवा है, ये डेंसर medium है, ये रेयरर medium है। अब क्या होगा, इधर जाने के बाद ये अपने नॉर्मल से क्या होगा, ये नॉर्मल से दूर भागेगा, तो ये रे इधर जाएगी और ये रे इधर निकलेगी। और ये आँख, यहाँ पे हमने आँख को सेट किया और ये देखा। अब आँख जो है हमारा, वो दिमाग ब्रेन क्या समझेगा कि ये जो रे है वो इसको बैक ट्रैक करेगा, ये पीछे आ रही है और इसको आगे पीछे मिलाएगा। और हमारा ब्रेन क्या करता है, ये कॉमन पॉइंट को ढूंढता है और उसने कॉमन पॉइंट को ढूंढ लिया और वो क्या पाया, क्या पाया कि इस पॉइंट पे उसको ऑब्जेक्ट दिखेगा। जो दिमाग है उसको वहम होगा कि ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे है। सो इस वजह से ये क्या होता है, हमें टिल्ट दिखता है, बट होता है यहाँ पे, लेकिन यहाँ से रे निकलने के बाद क्या होती है, ये इधर टिल्ट हो जाता है due to the refraction. Okay, so ये एक एग्जाम्पल है जिसको आप डेली लाइफ में देखते हो। और इस देखो ये, अ, शीशे का ग्लास है। अब इस, अ, जो ग्लास है इसमें आप कोई भी चीज़ डालते हो तो आपको ये देखो ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं दिख के एक्चुअल पोजीशन पे नहीं दिखता है, वो थोड़ा सा एंगल पे मुड़ा हुआ रहता है, कारण refraction है। समझ में आया? अब ये भी एग्जाम्पल जो है ये भी आप देखे होंगे कि जब भी आप, अ, कोई भी, अ, अ, पानी है उसमें आप कोई, अ, सिक्का डाल दो या कोई लकड़ी का टुकड़ा डाल दो उसमें, तो वो अपना जो उसका एक्चुअल डेप्थ होता है उस पर नहीं दिखता है, वो हमेशा एक्चुअल डेप्थ से थोड़ा सा उठा हुआ दिखता है। कारण क्या है, ये refraction है। कारण क्या है, ये refraction है। हमारा, अ, जो refraction के बाद होता क्या है, refraction के बाद रे क्या हो जाती है, इधर की ओर मुड़ जाती है और हमारा आँख क्या पता करता है, बैक ट्रैक करता है, तो पता चलता है कि ये ऑब्जेक्ट कहाँ है, यहाँ पे है। ओके, सो इस वजह से हमें ऊपर की ओर थोड़ा सा दिखता है। ओके, तो ये तीन एग्जाम्पल थे मैंने आपसे डिस्कस किया, और इसके कुछ नेचुरल फिनोमेनन है वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, जैसे प्रिज्म से कैसे refraction होता है, टी आई आर क्या होता है। Okay, so thank you for watching dynamic education.